आज के इस वीडियो में हम जानेंगे कि आखिरकार आंजनेय महाकाव्य की रचना के पीछे कवि का क्या उद्देश्य है। आंजनेय की रचना के पीछे कवि का उद्देश्य अत्यंत ही महत्वपूर्ण रहा है। किशोर जी की साधना और आराधना दोनों के समवेत रूप का प्रतिफल इस काव्य में दिख पड़ता है। वैसे तो किशोर जी ने अनेक कविताओं की रचना की, उनमें जो कुछ कहा वह सामाजिक दृष्टि से भले ही भरपूर है, किंतु धार्मिक, राजनीतिक, सांस्कृतिक और आध्यात्मिक दृष्टि से उन्हें कुछ और कहना बाकी ही रह गया था। उनके लेखों में कथात्मक संवेदना पहले भी देखी गई है, अतः एक गीतकार के रूप में पसरने और फैलने की शक्ति भी उनमें है, जो किसी महाकाव्य की रचना का पूर्वाभ्यास हो सकता है। आंजनेय में युग प्रवृत्तियों का प्रतिबिंब तो मिलता ही है, साथ ही युग प्रवृत्तियों में मोड़ लाने वाले अनेक तथ्य भी शामिल हैं। कवि ने युग प्रवृत्तियों का अभिप्राय राष्ट्रीयता, युग प्रभाव, जनजीवन को आंदोलित करने वाली घटनाओं द्वारा व्यक्त किया है। इसमें तर्क वितर्कता तो है ही, समस्या और समाधान भी है। निश्चय ही इस महाकाव्य की रचना का प्रमुख उद्देश्य है मानव चेतना का परिष्कार। समसामयिक परिस्थितियों में तीव्रता से मानवीय मूल्यों का विघटन हो रहा है। मूल्यों के विघटन में आत्मस्वार्थ और तामसिक प्रवृत्तियों का जबरदस्त हाथ है। घोर भौतिकवादी होने के कारण आज का मानव अपना पराया सब कुछ भूलता जा रहा है। कवि ने महान भक्त हनुमान की निष्काम भक्ति और सेवा के माध्यम से उन मूल्यों को स्थापित करके समाज को मूल्य प्रेरित करने की कोशिश की है। कवि ने मानवीय चेतना में ऐसे मूल्यों की आवश्यकता बताई है जो स्वर्ग की इच्छा न रखकर इस संसार को ही स्वर्ग बनाने का प्रयत्न कर सके। उसे मुक्ति नहीं बल्कि मानवता के प्रति असीम भक्ति की आवश्यकता महसूस होती है। राम नाम के जाप के बल पर स्वर्ग की चिंता छोड़कर मानव कल्याण के लिए कार्य करने की चेष्टा करे। इन्हीं विशाल उद्देश्यों को लेकर इस महाकाव्य की रचना डॉक्टर किशोर ने की है।